Everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम क्लास सिक्स मैथ्स की बुक का चैप्टर फाइव Exercise 5.5 क्वेश्चन 1 2 3 4, ये लास्ट एक्सरसाइज है इसकी, मतलब इससे आगे की एक्सरसाइज हम लोगों ने पहले कवर कर ली थी क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। तो देखते हैं, इसके साथ हमारा चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। पहला क्वेश्चन है, which of the following are the models for perpendicular line. Perpendicular line क्या होती है? इस तरीके से ऐसे करके ये होती है परपेंडिकुलर लाइन। तो ऐसा अगर कोई बॉक्स है तो उसमें परपेंडिकुलर लाइन बनेगी ना, तो adjacent edges of top table, तो टेबल है ऐसे करके, हम्म, उसके ऐसे ड्राइंग तो खैर इतनी अच्छी नहीं बनेगी मेरे से, हम्म, ऐसे करके टेबल होती है, राइट। तो इसके जो कोने होते हैं ये क्या 90 डिग्री एंगल नहीं बना रहे हैं, ये देखो 90 डिग्री एंगल बना रहे हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा adjacent edges of a top table are perpendicular to each other. Lines of a railway track, railway track की लाइंस क्या परपेंडिकुलर होती है? नहीं, रेलवे ट्रैक की लाइंस तो कैसी होती हैं, इस टाइप की नहीं होती है, देखो ऐसे ऐसे और ऐसे एक दूसरे के पैरेलल जा रही होती हैं। ऐसी जो लाइन कभी खुद को एक दूसरे को टच नहीं करती उनको हम कहते हैं पैरेलल लाइंस। तो रेलवे ट्रैक की जो लाइंस हैं वो होती हैं पैरेलल। सी पार्ट है the line segment forming the letter L. तो लाइन सेगमेंट एल किस में बनाती हैं? तो perpendicular line segment form the letter L are perpendicular to each other. देखो एल ऐसे करके, हम्म, तो ये क्या है, 90 डिग्री बन रहा है। तो यस, इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, यस, इसमें 90 डिग्री बन रहा है। लेटर वी, वी में 90 डिग्री नहीं बनता। The sides of V are inclined formed an acute angle. तो वी तो भाई देखो एक्यूट एंगल बनाता है, तो ए और सी जो है वो परपेंडिकुलर लाइन के मॉडल्स हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो वन है उसका आंसर क्या हो जाएगा, A C are models for perpendicular line, यानी कि ये और ये ए और सी ये जो है ये परपेंडिकुलर लाइन का मॉडल हमारे पास बन करके आता है। क्वेश्चन नंबर टू है, let P Q be perpendicular to line segment X Y. P Q, ये देखो पी क्यू, हम्म, ये एक्स वाई के क्या है, परपेंडिकुलर है। Let P and Q X Y intersect in point A. तो फिर ये हम लोगों से पूछ रहे हैं कि पी ए वाई का मेजर क्या है, पी ए वाई। इस तरीके से आपने डायग्राम बनाया, इसमें पी ए वाई क्या है, पी ए वाई, इसका क्या मेजर है, सिंपल सा 90 डिग्री। पी, ठीक है, ये पी है और ये ए है और ये है वाई, पी ए वाई, ये इसका जो मेजर है ये क्या बन रहा है, पी ए वाई का मेजर हमारे पास बन रहा है 90 डिग्री। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, there are two set square in your box. Set square इस तरीके से ये होते हैं, ये ऐसे करके, उनका आपको मेजर बताना है और क्या क्या कॉर्नर्स बन रहे हैं। तो measure of angles in one set क्या है, थर्टी सिक्सटी नाइन्टी। एक सेट का जो मेजर है वो आ रहा है थर्टी सिक्सटी नाइन्टी। अदर स्क्वायर सेट जो है उसका मेजर आ रहा है फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव नाइन्टी। दूसरा स्क्वायर जो है सेट स्क्वायर उसका मेजर आ रहा है फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव नाइन्टी। एक का आ रहा है थर्टी सिक्सटी नाइन्टी, ठीक है, एक का क्या आ रहा है थर्टी सिक्सटी नाइन्टी और एक का आ रहा है फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव नाइन्टी।
तो यस द, और क्या इनमें कोई कॉमन है? तो हाँ भाई देखो कॉमन तो हम लोगों को दिख रहा है, ये 90 और ये 90, 90 90 जो है इसमें हम लोगों को कॉमन दिख रहा है। नेक्स्ट है study the diagram, the line L is perpendicular to line M. हमें डायग्राम देखना है, डायग्राम मैं आपको बता देती हूँ। um, ये है डायग्राम, नीचे की तरफ आ रहा है। डायग्राम हमें देखना है और डायग्राम की हेल्प से हमें बताना है कि आ, क्या सी ई और ई जी इक्वल हैं, सी ई ई जी क्या इक्वल हैं? तो सी ई यहाँ देखो, सी ई ये हम्म और ई जी क्या ये इक्वल है? तो भाई हाँ ये इक्वल है, क्योंकि ये भी दो बन रहे हैं और यहाँ पर भी ये भी दो बन रहे हैं। तो यस सी ई भी क्या है, टू यूनिट बन रहा है और ई जी भी टू यूनिट ही बन रहा है। तो सी ई ये और ये, ये देखो बिल्कुल बराबर बराबर यूनिट बन रहे हैं, ठीक है। सेकंड है does P E bisect C G, क्या पी ई सी जी को बाइसेक्ट कर रहा है? बाइसेक्ट मतलब होता है काटना, जैसे कि ये लाइन और इसको ऐसे करके ये लाइन बाइसेक्ट करती है, तो क्या सी ई पी जी को बाइसेक्ट कर रहा है? तो देखो सी ई क्या है, सी ई ये है, सॉरी देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक सी ई है, सी ई, ओहो फिर से आगे बना दिया मैंने, सॉरी हाँ, सी ई क्या पी जी को बाइसेक्ट कर रहा है और पी जी सी ई किसको, एक सेकेंड ना, P E bisect C G, sorry P E bisect C G, P E क्या है, पी ई और सी जी को बाइसेक्ट कर रहा है, तो हाँ कर रहा है, देखो ये वाली लाइन इसको ऐसे करके काट रही है, तो यस। नेक्स्ट है identify any two line segment for which P E is perpendicular bisector. दो लाइन सेगमेंट बतानी है जिसके लिए पी ई परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो दो लाइन सेगमेंट जिनके लिए पी ई परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है वो हमें बतानी है। तो इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ पे देखो मैं आपको आंसर बता देती हूँ, इसका आंसर हो जाएगा ये वाला, हम्म, इसका आंसर है B H and D F. B H, ये देखो बी एच और डी एफ, ये वाली लाइन ये तो जो है इन सबको ही काट रही है, कोई सी भी आप लिख सकते हो, तो बी एच और डी एफ आप यहाँ पे लिख दोगे। डी वाला क्या कौन सा ट्रू है, सी एफ, ए सी जो है क्या वो एफ जी से बड़ा है? ए सी, ए सी क्या है, ए सी यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, क्या वो एफ जी, एफ जी तो ये इतना है, तो ए सी जो है वो बड़ा है एफ जी से, तो ये क्या है, ये है true. C D, C D यानी कि ये ये क्या बराबर है जी एच के? इसके बराबर है तो बिल्कुल बराबर है। देखो ये भी एक यूनिट है और ये भी एक यूनिट है, तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी हो जाएगा ट्रू। अब देखो नेक्स्ट हम लोगों को बोला है कि बी सी, बी सी ये, ये छोटा है ई एच से, ई एच से छोटा है, तो भाई ये भी हमारा क्या हो जा रहा है, ये भी हमारा ट्रू ही हो जा रहा है। फॉल्स तो इसमें कोई सा भी नहीं निकला, इसमें सारे ट्रू निकले, क्योंकि देखो बी सी इतना सा है और ई एच ये तीन पार्ट में, एक, एक, दो और तीन, ये तीन पार्ट में है, ये इतना है और ये इतना सा है, तो B C is less than E H, B C is less than E H और C D is equals to G H, C D is equals to G H और A C, A C is greater than F G. ये हो गया हमारा, बस सारे क्वेश्चंस हो गए। Thank you.